Time Speed Distance में मैंने आपको एवरेज स्पीड का कॉन्सेप्ट डिस्कस किया था। ऐसे ही मैं और छोटे छोटे कॉन्सेप्ट आपको वीडियोस के थ्रू बताता रहूंगा। आज की वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं कि जब भी आपको ऐसे स्टॉपेज वाले क्वेश्चन देखने को मिलते हैं, स्टॉपेज वाला जो टाइप है वो अपने आप में वैसे भी इंपॉर्टेंट टाइप है और ये आपको देखने को मिलता है, सीजीएल का ही आया हुआ क्वेश्चन है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। इसका मैं एक तरीका बताता हूं क्योंकि ये कंफ्यूज करता ही करता है, ठीक है। पहले आप क्वेश्चन पढ़ो। क्वेश्चन होता क्या है, अ ट्रेन विदाउट स्टॉपेज इस स्पीड से ट्रेवल करती है और विद स्टॉपेज इस स्पीड से ट्रेवल करती है। ऐसा लगता है कि एवरेज स्पीड ये हो गई है, हर मिनट मतलब वो जो रुकी है कितने मिनट के लिए वो रुकी है स्टॉपेज पे, आपको बस ये चीज बतानी है। मैं एक चीज आपको समझा रहा हूं, जैसे अगर मैं नॉर्मली देखूं तो जो बस की स्पीड है वो 50 किलोमीटर पर आवर है। अभी भी जो स्पीड है वो 50 किलोमीटर पर आवर ही है, स्पीड में चेंज नहीं आया। बस क्या है कि अब देखो बस रुक रुक के चल रही है, रुक रुक के चलने से क्या है, टाइम ज्यादा लगेगा और टाइम ज्यादा लगेगा तो एवरेज स्पीड अपने आप ही क्या है कम हो जाएगी और कम होके हो गई है वो 40। तो ऐसे क्वेश्चन को फिर भाई सॉल्व कैसे किया जाए, मैं एक चीज आपको समझाता हूं। एक चीज बस आप बताओ कि जो अगर मैं एक घंटे की बात करूं, क्योंकि यहां पे यही पूछा है कि हर घंटे वो कितना रुक रही है, तो मैं आपसे कह रहा हूं एक घंटे में ये 50 किलोमीटर चल रही थी, अभी चल रही है 40 किलोमीटर। आपको बस ये देखना है कि कम कितना चली, 10 किलोमीटर कम चली है। पहले जो चल रही थी अब जो चल रही है एक घंटे में 10 किलोमीटर कम चल रही है। 10 किलोमीटर क्यों कम चल रही, क्योंकि वो रुक रही थी। अच्छा, 10 किलोमीटर जाने में समय कितना लगता, तो 50 किलोमीटर जाने में कितना एक घंटा, तो 10 किलोमीटर जाने में कितना लगता, आपको बस ये चीज निकाल लेनी है। तो 50 किलोमीटर जाने में एक घंटे लग रहा है, तो 10 किलोमीटर जाने में कितना, 12 मिनट। मतलब मैं ऐसे भी देख सकता हूं कि 10 किलोमीटर 10 1/5 12 मिनट। 10 किलोमीटर जाने में अगर 12 मिनट लग रहा था तो ये वही 12 मिनट है जो रुकी है। अगर वो 12 मिनट के लिए ना रुकती तो फिर हमारा क्या है, आंसर में कोई भी स्पीड में चेंज ना आता। लेकिन 10 मिनट के लिए हर घंटे बस रुक रही थी, उस वजह से 12 किलोमीटर कम चली। 12 किलोमीटर कम चलने की मतलब 12 मिनट क्या है कम रुकने की वजह से 10 किलोमीटर कम चल रही थी। 10 किलोमीटर कम चली, इसलिए स्पीड को हमने बोला कि स्पीड 40 हो गई। मतलब इस क्वेश्चन का ऑप्शन क्या हो जाता, ए सही। मतलब हर घंटे 12 मिनट के लिए क्या है, बस रुक रही थी।
ऐसे ही हम लोग सेकंड क्वेश्चन की बात करें तो a man walks at a speed of 8 kilometre, इस स्पीड से चलता है, हर किलोमीटर में वह चार मिनट के लिए रुकता है, चार मिनट के लिए रुकता है। How much time will he take to cover a distance of छह किलोमीटर। छह किलोमीटर की डिस्टेंस हमें कवर करानी है। आप एक चीज पहले बताओ, आठ किलोमीटर पर आवर की स्पीड से छह किलोमीटर जाने में टाइम कितना लगेगा? तो छह बटे आठ घंटे, मतलब तीन बटे चार, मतलब फोर्टी फाइव मिनट। तो पैंतालीस मिनट तो नॉर्मली लगते ही लगते उसको। लेकिन क्वेश्चन में कुछ अलग है। क्वेश्चन में अलग ये है कि वो चार मिनट के लिए हर किलोमीटर पे रुक रहा था। अब आप एक चीज सोचो, एक किलोमीटर चला चार मिनट रुका, एक किलोमीटर फिर चला चार मिनट रुका। लेकिन एक चीज आपको समझनी है, ऐसे आप बोलोगे कि भैया फिर छह चौको चौबीस मिनट क्या है वो रुका होगा, लेकिन नहीं। क्यों? क्योंकि लास्ट स्टॉपेज में, लास्ट बारी में वो क्यों रुकेगा? क्योंकि वो तो पहुंच ही चुका है। अब वो रुक रहा नहीं रुक रहा, क्या कर रहा है पहुंच के, हमसे उससे क्या मतलब। तो एक बार हमने पहुंचा दिया, उसके बाद से हमें नहीं मतलब है। मतलब वो पांच बार रुका होगा, पांच बार रुकेगा तो बीस मिनट के लिए रुका होगा, बीस मिनट के लिए रुका है, पैंतालीस मिनट जाने में लग रहे थे, तो टोटल उसको सिक्सटी फाइव मिनट इस जर्नी को कवर करने में लगे, तो वो हो जाएगा बी ऑप्शन हमारा सही। तो ऐसे स्टॉपेज वाले क्वेश्चन आशा करते हैं कि मिल सकते हैं आपको, और मिलेंगे तो आप सॉल्व कर लोगे, ठीक है, इसीलिए मैंने आपको करा दिया। बाकी और भी ऐसे जो भी कॉन्सेप्ट है उन पे बेस्ड मैं क्वेश्चन आपको कराता रहूंगा। मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, गुड बाय।